नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त पवन प्रताप आपके अपने technical channel total power solution पर। दोस्तों, आज मेरे पास ये lighter है और इसी lighter से कुछ दिन पहले मैंने किचन में गैस जलाने की कोशिश की और दुर्भाग्य से मुझे तीन चार या पांच अटेम्प्ट करने पड़े गैस को जलाने के लिए, क्योंकि गैस पे बर्तन रखा हुआ था कुछ इस तरीके से। और इसी दौरान मेरा हाथ बर्तन को टच कर गया और मुझे इलेक्ट्रिक शॉक लगा और इतना शॉक लगा कि मुझे अच्छे तरीके से महसूस हुआ। अब यहां पे इतना तो मुझे पता है कि वो इलेक्ट्रिक शॉक जो है वो इस lighter की वजह से मुझे लगा। इस lighter के अंदर जो स्पार्क पैदा होता है वो स्पार्क आपका बर्तन पे ट्रांसफर हुआ, जिसकी वजह से बर्तन में वोल्टेज इंड्यूस हुई, वोल्टेज पैदा हुई और बर्तन की वोल्टेज की वजह से मेरी बॉडी के अंदर से करंट फ्लो हुआ और मुझे शॉक लगा। लेकिन अब सवाल सीधा सा ये है कि इसके अंदर कोई सेल नहीं है तो वोल्टेज प्रोड्यूस कैसे होती है। दूसरा सवाल, इतनी कितनी वोल्टेज पैदा होती है कि हमें उससे शॉक लगता है। तीसरा सवाल, वो जो वोल्टेज पैदा होती है, प्रोड्यूस होती है, वो एसी होती है या डीसी होती है। इन तीनों पॉइंट को लेते हुए हम यहाँ पे आज एक दो एक्सपेरिमेंट करेंगे। डिजिटल स्टोरेज oscilloscope पे इसका जो स्पार्क है उसकी वोल्टेज कितनी है, वो एसी है या डीसी है, उसकी waveform की मदद से हम समझने की कोशिश करेंगे। oscilloscope पे उसकी waveform को समझने की कोशिश करेंगे, उसकी वोल्टेज को मेजर करने की कोशिश करेंगे। एक्सपेरिमेंट करें उससे पहले मैं इस lighter का ओवरव्यू आप लोगों को दे देता हूं। टेक्निकली इसको piezoelectric lighter बोलते हैं। piezoelectric दो शब्दों से मिलकर बना है। पीजो का मतलब प्रेशर या फोर्स, इलेक्ट्रिक का मतलब इलेक्ट्रिकल। इस lighter के अंदर piezoelectric igniter का use किया जाता है, जिसके अंदर piezoelectric crystal use करते हैं, जिसकी प्रॉपर्टी होती है कि उस crystal के ऊपर अगर हम प्रेशर या फोर्स अप्लाई करें सडनली तो उसके दोनों एंड पे पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि वोल्टेज प्रोड्यूस होती है, यानी कि वो transducer की तरह काम करता है, प्रेशर या फोर्स को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। ऐसा crystal इसके अंदर use किया जाता है।
जिसकी वजह से वो जो वोल्टेज पैदा होती है वो लगभग 700-800 Volt के आसपास पैदा होती है। और इसकी वायरिंग और इसकी अरेंजमेंट कुछ इस तरीके से की जाती है कि जो 700-800 Volt पैदा हुई है वो एक सिंगल वायर के थ्रू, एक सिंगल पाथ के थ्रू यहाँ पे सेंटर तक लेके आई जाती है, जिसके आसपास ये इसकी बॉडी के थ्रू उसको डिस्चार्ज किया जाता है। यानी कि वो जो वोल्टेज, जो चार्ज यहाँ पे, जो एनर्जी यहाँ पे सेंटर में आई है, वो आपकी इसके बॉडी के और उस पिन के बीच में जो एयर गैप है उसको आयोनाइज कर देती है और एयर के थ्रू वो जो स्पार्क है वो आपका बॉडी पे डिस्चार्ज होता है और वो जो स्पार्क है उसकी मदद से हम यहाँ पे गैस या पेट्रोल जो भी आपका कंबस्टिबल फ्यूल है उसको जला लेते हैं। ये इसकी working होती है सिंपल सी। अब हम इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट करेंगे, इसको समझने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, मेरे हाथ में यहाँ पे किसी lighter में से निकाला हुआ piezoelectric जो igniter है वो है। हो सकता है कि ये जो पॉकेट lighter होते हैं उस उनमें से किसी एक का हो। मैं इसकी अरेंजमेंट आपको समझा देता हूँ। अगर इसको आप गौर से देखेंगे तो ये वायर है जिसमें से जो वोल्टेज प्रोड्यूस होती है उसका वजह से जो एनर्जी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है वो इसके थ्रू आगे चल के उसकी जो बॉडी होती है जो कि दूसरा इलेक्ट्रोड का काम करती है उसमें डिस्चार्ज होती है। ये इसके अंदर अंदर स्प्रिंग लगी हुई है और ये ऊपर आपका स्विच है प्रेस करने के लिए। जैसे ही प्रेस करेंगे तो एकदम से ये ये जो आपका piezoelectric crystal होता है इसको स्ट्राइक करता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से। अब मैं इसकी ब्राइटनेस कम करके आपको यहाँ पे इसका जो स्पार्क है उसको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। इस वायर से होके मेरे हाथ के थ्रू ये देखिए, अगर इस वायर को मैं इस तरीके से बेंड करूंगा तो ये वायर टू वायर ही यहाँ पे आपको डिस्चार्ज होते हुए नजर आएगा। ये देखिए, तो इस तरीके से ये काम करता है। जैसे ही ये ऊपर से स्विच हम प्रेस करते हैं तो एक हैमर की तरह उस पर जाके स्ट्राइक करता है, जिससे उसके दूसरे दोनों एंड के ऊपर वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस इंड्यूस इंड्यूस होता है लगभग 800 Volt के आसपास। हम यहाँ पे dso पे उसको समझने की कोशिश करेंगे।
दोस्तों, हमने चैनल वन की प्रोब को यहाँ पे कनेक्ट कर दिया है। इसके ग्राउंड को अगर आप चाहें, इस ग्राउंड को अगर आप चाहें तो मेटल फाइल उस पर कनेक्ट कर सकते हैं प्रॉपर रीडिंग के लिए। मेरे पास अभी मेटल फाइल नहीं है, चाहे तो कोई मेटल की स्ट्रिप पे भी आप इसको कनेक्ट कर सकते हैं। और इसकी जो प्रोब का पॉजिटिव हिस्सा है जिससे हम सिग्नल मेजर करते हैं, उसके एक एंड पे मैं स्ट्राइक करूंगा इस वायर की मदद से। सामने आपको जो स्क्रीन है उस पे एक पीक के रूप में, स्पाइक के रूप में आपको वोल्टेज नजर आएगी। ये देखिए, एक पॉजिटिव साइड में और नेगेटिव साइड में, दोनों साइड में आपको यहाँ पे एक पीक और स्पाइक के रूप में वोल्टेज नजर आएगी। उसको बाद में कैप्चर भी करेंगे। ये देखिए, इसको मैं कोशिश करता हूं कि इसको कैप्चर करूं, उसके लिए मैं इसको आगे लेके चलता हूं और यहाँ पे होल्ड करने की कोशिश करता हूं। ये हमने इसको यहाँ पे होल्ड कर लिया है। अब एक बात यहाँ पे नजर ये आई है, क्योंकि ये पॉजिटिव साइड में भी है और नेगेटिव साइड में भी है, तो इसका मतलब ये एसी इन नेचर है, अल्टरनेटिंग इन नेचर है, डीसी तो बिल्कुल भी नहीं है। अब सेंटर में करके इसको एनलार्ज करते हैं। ये देखिए, ये waveform है, ये आपका पॉजिटिव साइड में है और नीचे नेगेटिव साइड में कम है, लेकिन है। इसको मैं और बड़ा करके दिखा देता हूं आपको। ये देखिए, ये नेगेटिव साइड में भी है, ये नेगेटिव साइड में है। पॉजिटिव साइड में इसका जो साइकिल है इसका ड्यूरेशन ज्यादा है, नेगेटिव साइड में कम है, लेकिन नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों साइड में है, तो हम इसको एसी कह सकते हैं कि ये एसी इन नेचर है। अब है कितना, क्योंकि मेरा जो प्रोब है, मेरी प्रोब टेन एक्स की है और हमने टेन एक्स पे इसको सेट किया है, तो एक जो ये आपका डिवीजन है ये यहाँ पे फिलहाल 50 Volt की है। 50, 100, 150, 200, 250, 250 तक तो यहाँ पे हमारे को नजर आ रही है और इससे भी आगे तक ये है, क्योंकि 250 पे भी ये आपका waveform जो है लगभग आधी के आसपास ही हमको नजर आ रही है, उससे कम ही है बल्कि। तो ये हो सकता है कि 700 800 Volt के आसपास हो, क्योंकि मेरे पास टेन एक्स की ही प्रोब है, मैं इसको ज्यादा मेजर यहाँ पे नहीं कर सकता हूं। तो यहाँ पे हमने ये दो चीजें यहाँ पे नोटिस की हैं कि ये एक एसी इन नेचर है, दूसरा इसकी जो पीक है, स्पाइक है, वो 700-800 Volt हो सकती है, क्योंकि 250 से ज़्यादा वोल्टेज तो हमने यहाँ पे नोट कर ली है जो कि यहाँ पे ख़त्म नहीं हुई है। हो सकता है कि ये 30-40% तक ही हमें यहाँ पे कैप्चर कर पाए हों। अब मैं बर्तन का use करके भी यहाँ पे समझने की कोशिश करते हैं कि बर्तन में भी क्या वोल्टेज इंड्यूस होती है क्या।
अब हमने एक बर्तन ले लिया है, उसके ऊपर dso की प्रोब लगा दी है। नेगेटिव को ओपन भी छोड़ सकते हैं, फाइल का भी use कर सकते हैं, या एक हाथ से नेगेटिव को टच भी कर सकते हैं इस नेगेटिव की इस प्रोब को, ताकि प्रॉपर आपको यहाँ पे सिग्नल मिले। ग्राउंड जो है फ्लोटिंग होता है तो ग्राउंड पे यहाँ पे आपको अलग अलग फ्रीक्वेंसी नजर आ सकती हैं। अब मैं इसको स्ट्राइक करता हूँ, देखिए ये आपको जैसे ही स्ट्राइक करता हूँ, बर्तन पे मैंने स्ट्राइक किया है, आपको वहां पे वोल्टेज नजर आएगी एक स्पाइक के रूप में। ये देखिए, इसको मैं कोशिश करता हूं कि अब यहाँ पे कैप्चर करूं। ये हमने इसको कैप्चर कर लिया है यहाँ पे। अब इसको सेंटर में लेके आते हैं। ये तीन चार बार मैंने स्ट्राइक किया इसको, तो ये तीन चार स्पाइक के रूप में रिकॉर्ड हो गई है। ये देखिए, सेम नेचर जो हमने डायरेक्ट चेक किया था आपके piezoelectric igniter के ऊपर, वही सेम इंपैक्ट हमारा अब इस बर्तन पे भी हमने रिकॉर्ड कर लिया है। ये देखिए, ये इसी तरीके की है, ये नेगेटिव साइड में है और ये पॉजिटिव साइड में है। पॉजिटिव साइड में इसका ड्यूरेशन ज़्यादा है, नेगेटिव साइड में इसका जो टाइम पीरियड है, जो ड्यूरेशन है, वो आपका कम है। यहाँ पे हमें हमारे तीनों ही सवालों के जवाब मिल गए हैं। ये जो piezoelectric igniter है, ये प्रेशर और फोर्स को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है, यानी कि वोल्टेज यहाँ पे प्रोड्यूस होती है। प्रोड्यूस तो मैं नहीं कह सकता, लेकिन जो प्रेशर है वो इलेक्ट्रिकल एनर्जी में यहाँ पे कन्वर्ट होके वोल्टेज के रूप में हमें मिलता है, और वो वोल्टेज बहुत ज़्यादा हाई वोल्टेज होती है, 700-800 Volt जितना कहते हैं उतना ही वोल्टेज यहाँ पे प्रोड्यूस होता है। तीसरा, वो जो वोल्टेज है वो एसी इन नेचर है। चौथा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जैसे हमारे सेल होते हैं, सेल की तरह इसकी लाइफ नहीं होती है, ये चार्ज डिस्चार्ज नहीं होता है। ये एक transducer है जो कि एनर्जी को कन्वर्ट करता है एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में। ये आपका तब तक चलता रहेगा जब तक कि ये फिजिकली डैमेज ना हो। फिजिकली वियर एंड टीयर जब तक इसके अंदर नहीं होगा तब तक ये आपका चलता रहेगा। गिरने से या किसी दूसरी वजह से अगर ये फिजिकली डैमेज हो जाता है तब ये काम करना कम कर देगा या तो काम करना बंद कर देगा, वरना ये एक transducer की तरह काम करता है, एनर्जी को सिर्फ कन्वर्ट करता है इसके अंदर एनर्जी स्टोर नहीं होती है जिससे कि वो एनर्जी खत्म हो जाए या डिस्चार्ज हो जाए। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो आप वीडियोस को लाइक और शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड सर्कल में। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को लगातार मिलती रहे। बाकी वीडियोज के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाके वीडियोज को देख सकते हैं। Thank you दोस्तों।